Hello students, welcome to our YouTube channel DREAM ACADEMY। और आज हमारा जो सेशन है, इस सेशन का टॉपिक है Electrophilic Addition Reaction। तो अब हम शुरू करते हैं ये टॉपिक। देखो, सबसे पहले Electrophilic Addition Reaction में हमें ये जानना है कि इलेक्ट्रोफाइल्स क्या होते हैं। तो हम जानते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल्स जो होती है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी वाली जो स्पीशीज होती है वो इलेक्ट्रोफाइल्स कहलाती है, जिसको हम ई पॉजिटिव से भी रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये जो स्पीशीज होती है इनके ऊपर कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। सेकंड थिंग जो इस इलेक्ट्रोफाइल के अंदर होती है वो ये कि इनका जो ऑक्टेट होता है वो हमेशा इनकम्प्लीट होगा। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को दे रहे हैं। ठीक है, तो पहली चीज क्या थी, हमने बात करी कि इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, दूसरी ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, और तीसरी चीज जो इन इलेक्ट्रोफाइल को डिफाइन करती है वो ये कि ये कैसे होते हैं, लुईस एसिड्स होते हैं। ठीक है ना, तो ये तीन चीजें जो है इलेक्ट्रोफाइल का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। तो अगर हम जानते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल्स कैसी पॉजिटिव चार्ज वाली स्पीशीज होगी, तो ये जो electron defici-, sorry, electron rich species जो होगी उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करती है। ठीक है, इसका मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज कौन सी होगी, जिसको हम न्यूक्लियोफाइल के नाम से जानते हैं। Therefore, uh, electrophiles always attract towards the nucleophile. फिर हम बात करते हैं कि व्हाट इज एडिशन। देखो, इन जनरल हम सब जानते हैं कि एडिशन का मतलब क्या होता है, मतलब कि ऐड होना। ठीक है, हम ऑर्गेनिक के रिएक्शन के अंदर जो एडिशन का मतलब हम पढ़ेंगे कि कभी भी कोई भी सबस्ट्रेट होगा इस रिएक्शन के अंदर, वो सबस्ट्रेट कैसा होना चाहिए, डबल या ट्रिपल बॉन्डेड वाला होना चाहिए था। वो डबल या ट्रिपल बॉन्ड होगा तो वो बॉन्ड टूटेगा, वो बॉन्ड टूटेगा तो कुछ ना कुछ तो दो बॉन्ड बनेंगे बनेंगे। वो जो दो बॉन्ड बनेंगे वो कौन से होंगे, सिग्मा बॉन्ड बनेंगे, और उन सिग्मा बॉन्ड के ऊपर कोई भी नया स्पीशीज आकर के जुड़ेगी। ठीक है, तो यही क्या कहलाता है, एडिशन कहलाता है, जिसमें क्या होता है, पाई बॉन्ड का ब्रेकडाउन होता है। पाई बॉन्ड का क्या हो जाता है, ब्रेकडाउन कहलाएगा। और जब भी पाई बॉन्ड टूटेगा, टू न्यू सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, टू सिग्मा बॉन्ड फॉर्म। ठीक है, तो अभी हमने ये देखा कि किस तरीके से पाई बॉन्ड का क्या होगा, कैसे भी करके रिएक्शन के अंदर जब वो रिएक्शन शो करेगा, रिएक्शन मैकेनिज्म होगी, तो वो पाई बॉन्ड का क्या होगा, ब्रेकडाउन होगा। पाई बॉन्ड टूटेगा तो दो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, और उन दो सिग्मा बॉन्ड के ऊपर कोई ना कोई स्पीशीज आकर के जुड़ेगी। अगर वो स्पीशीज जो सिग्मा बॉन्ड, दोनों सिग्मा बॉन्ड में से किसी एक सिग्मा पे जो स्पीशीज सबसे पहले आके जुड़ रही है अगर वो इलेक्ट्रोफाइल हुई तो वो इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन कहलाएगी, और अगर वो न्यूक्लियोफिलिक स्पीशीज हुई तो वो क्या कहलाएगी, न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन कहलाएगी। तो हम ये जानते हैं कि हम, हम जो भी पढ़ रहे हैं वो है Electrophilic Addition Reaction। इसका मतलब साफ-साफ क्लियर है कि जो हम यहाँ पर रिएक्शन पढ़ेंगे उसके अंदर सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल ही अटैक कर रहा है। तो अब हमको ये जानना होगा कि क्यों इलेक्ट्रोफाइल ने ही सबसे पहले अटैक करा, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूं। सपोज करो C H two double bond C H two है, इसकी रिएक्शन माना मैंने एच सी एल के साथ कराई, ठीक है। अब हम इसकी मैकेनिज्म की तरफ जाते हैं। आप इस सबस्ट्रेट के अंदर बात करो, सबस्ट्रेट में क्या होगा, ये बॉन्ड का क्या हो जाता है, आर इफेक्ट शो करता है। तो ये या तो ये अपनी तरफ इस डबल बॉन्ड को खींच लेगा या ये अपनी तरफ इस डबल बॉन्ड को खींचेगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, C H two single bond C H two, एक के ऊपर हम पॉजिटिव लगा लेते हैं, एक के ऊपर हम नेगेटिव चार्ज लगा लेते हैं। और आने वाली स्पीशीज कौन सी, एच सी एल है। अब इस एच सी एल के अंदर क्या होगा, हम जानते हैं कि इस क्लोरीन के ऊपर कैसा चार्ज होता है, क्लोरीन हम जानते हैं कि नेगेटिव, अ, स्पीशीज होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर जो है क्लोरीन का हाइड्रोजन की तुलना में ज्यादा होता है। तो जब ये बॉन्ड टूटेगा तो एक H प्लस स्पीशीज बनती है और एक कैसी बनती है, Cl माइनस स्पीशीज बनती है, ठीक है। तो ये दो चीजें हैं जो यहाँ पर अटैक करेगी। यहाँ पर H प्लस जो है वो है इलेक्ट्रोफाइल और जो Cl माइनस है वो क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल स्पीशीज कहलाएगी। अब हम क्या कह रहे हैं कि ये रिएक्शन जो होती है Electrophilic Addition Reaction, इसमें इलेक्ट्रोफाइल सबसे पहले अटैक करता है, इसका मतलब H प्लस का अटैक पहले होगा। तो अब हम ये कैसे कह सकते हैं कि H प्लस ने सबसे पहले अटैक करा, तो हम उसके अंदर चेक करते हैं। सपोज एक बार हमने इस H प्लस को अटैक करवाओ और एक बार हम क्या करते हैं Cl माइनस को अटैक करवाते हैं। अगर H प्लस आयन सबसे पहले अटैक कर रहा है तो क्या होगा, प्लस हमेशा माइनस की तरफ जाएगा, तो क्या बन जाएगा सी एच टू प्लस, ठीक है, और सी एच टू ये क्या था, ये प्लस माइनस के ऊपर गया तो क्या हो जाएगा सी एच टू और एक एच ये वाला जो इसके ऊपर अटैक करके यहां पर पहुंच गया। अगर हम सी एल माइनस का अटैक करवाते हैं तो क्या स्पीशीज बनेगी, सी एच टू, यहां पर ये प्लस है, ये सी एल माइनस इस प्लस के ऊपर जाएगा, ये सी एल जुड़ गया और ये सी एच टू प्लस हो गया। अब आप देख लो जो स्पीशीज सबसे ज्यादा स्टेबल होगी इसका मतलब वहां रिएक्शन हमारे को प्रोसीड करेगी इन नेक्स्ट स्टेप। ये एक इंटरमीडिएट स्टेज बनी है इस रिएक्शन की। अब इस इंटरमीडिएट, जिसका इंटरमीडिएट सबसे ज्यादा स्टेबल होगा वो रिएक्शन क्या होगी हमारे लिए बेहतर होगी नेक्स्ट स्टेप के अंदर फॉरवर्ड करने के लिए। तो अब हमको ये जानना है कि कैसे कौन सी इस, अ, इन दोनों के अंदर कौन सी स्पीशीज है या कौन सा इंटरमीडिएट है जो ज्यादा स्टेबल है। तो हमारे पास एक रूल हुआ करता था, रूल कह दो या एक इफेक्ट कह दो, जिसको हम कहते हैं हाइपर कॉन्जुगेशन।
According to hyperconjugation more number of alpha hydrogen means more number of stability, या sorry more stability, more number of alpha hydrogen मतलब मोर स्टेबिलिटी। अब आप यहाँ रिएक्शन में देखो, ये सी एच टू है, ये पॉजिटिव स्पीशीज है, इससे जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा कार्बन, और इस अल्फा कार्बन कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन क्या होंगे, अल्फा हाइड्रोजन होंगे, जो कितने हैं यहाँ पर, तीन नंबर में। यहाँ तक बात समझ में आ गई। इधर की बात करते हैं, इस पॉजिटिव से जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा और अल्फा से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन क्या होगा, अल्फा हाइड्रोजन, ये अल्फा कार्बन, ये अल्फा हाइड्रोजन, ये अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पर कितने हैं, दो हैं। अब आप खुद देखो, जहां यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन कितने, तीन, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, दो। तो जहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है वो ज्यादा स्टेबल होगा, ये रिएक्शन क्या होगी, ज्यादा स्टेबल होगी, या मैं कह दूँ ये इंटरमीडिएट ज्यादा स्टेबल होगा। फिर नेक्स्ट स्टेप के अंदर रिएक्शन क्या करेगी, प्रोसीड करेगी इस वे के थ्रू। इसलिए हमने इस रिएक्शन को क्या बोला, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन का। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल का अटैक सबसे पहले हुआ, क्योंकि अगर पहले न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो इंटरमीडिएट स्टेबल है नहीं, इंटरमीडिएट स्टेबल नहीं है तो रिएक्शन आगे प्रोसीड नहीं करेगी। ठीक है, यहाँ पर इंटरमीडिएट क्या हो गया हमारा, <clears throat> स्टेबल होगा, इसको हम क्या कहते हैं, स्टेप फर्स्ट। ठीक है, अब सेकंड स्टेप है, अब बचा कौन, न्यूक्लियोफाइल है, वो सेकंड स्टेप के अंदर आकर क्या कर देगा, अटैक करेगा। अब इसी की रिएक्शन आगे प्रोसीड करेगी। सी एच टू जो क्या था, पॉजिटिव था, देखो हाइड्रोजन अटैक कर लिया, अब नेक्स्ट अटैक किसकी बारी, किसकी, सी एल माइनस की है, तो यहाँ पर सी एल ने अटैक करा तो ये सी एल इस तरीके से जुड़ा और यहाँ पर ये सी एच थ्री ऐसा कर सकता। तो ये हमारा क्या होगा, रिएक्शन का प्रोडक्ट कहलाएगा। ठीक है, तो अब हमको इस रिएक्शन में ये चीज साफ साफ क्लियर हो गई है कि why this reaction is called electrophilic addition reaction, because electrophile का अटैक सबसे पहले हुआ है। एडिशन का मतलब कोई भी स्पीशीज आकर के ऐड हुई है, देख सकते हो हाइड्रोजन ऐड हुआ और यहाँ पर Cl ऐड हुआ। एडिशन में हमेशा स्पीशीज ऐड होगी, कोई गया नहीं है, बॉन्ड टूटा और दोनों स्पीशीज आकर के यहाँ पर जुड़ी है। यही हमारे लिए क्या कहलाता है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन कहलाएगा। अब हम कोई सी भी रिएक्शन को इसके हम बात कर सकते हैं, है ना। जैसे कि सपोज करो मैंने कोई भी रिएक्शन कर दी, C H three C H double bond C H two, इसकी रिएक्शन में कराऊँगा, मान लो एच ओ सी एल के साथ मैंने रिएक्शन कराई। अब सिंपल सी बात है, देखो मैं एक सिंपलेस्ट वे बता रहा हूँ, मैकेनिज्म की तरफ हम नहीं जाएँगे, एक इन जनरल एक मैकेनिज्म जो हमको इसी प्रोडक्ट बनाना सीखना है उसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं। इसके अंदर क्या होगा, ये डबल बॉन्ड जो है ये डबल बॉन्ड टूटेगा, हमको पता है डबल बॉन्ड टूटेगा तो एक तरफ क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, एक तरफ नेगेटिव चार्ज आएगा। और हम जानते हैं, देखो अब पॉजिटिव यहां भी लग सकता है, यहां भी लग सकता है, नेगेटिव यहां भी लग सकता है, यहां भी लग सकता है। हमको कैसे पता चले कि पॉजिटिव कहां लगाना है, नेगेटिव कहां लगाना है? तो इसके देखो बहुत डिफरेंट डिफरेंट वेज है, एक तरीका नहीं है कि हम ये पता लगा सकते। पहला जो रूल मैं आपको बता रहा हूं, हमेशा पॉजिटिव वहां लगेगा जहां पर मोर, मतलब जैसे थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन हो, कार्बोकेटाइन का मतलब पॉजिटिव चार्ज, थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन अगर है तो पॉजिटिव पहले वहां जाएगा, टू डिग्री है तो फिर वहां पर पॉजिटिव वहां जाएगा। अगर three degree carbocation, sorry one degree carbocation है तो लास्ट के अंदर तो फिर ऑप्शन हमारे पास वन डिग्री कार्बोकेटाइन ही रह जाता है। यहाँ पर ये जो कार्बन है ये टू डिग्री है और ये कैसा है, वन डिग्री है। तो अब हम जानते हैं कि पॉजिटिव कहाँ जाएगा, इस कार्बन के ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, पॉजिटिव, यहाँ क्या लग जाएगा, नेगेटिव लग जाएगा। ठीक है, ये तो हमारे सबस्ट्रेट के अंदर हमने पॉजिटिव और नेगेटिव स्पीशीज बना ली। अब हम बात करते हैं रिएजेंट के अंदर, जो HOCl लिया है ये भी क्या होगा, बॉन्ड टूटेगा। ठीक है, हम जानते हैं कि ओ ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है तो OH माइनस बनेगा इसके अंदर, ठीक है, एज ए न्यूक्लियोफाइल, और एक क्या बनेगा, Cl प्लस स्पीशीज बनेगी, जो क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल होगा। ठीक है ना। तो अब हमको जहां पता है स्टेप फर्स्ट क्या करना है, पॉजिटिव स्पीशीज को यहां जोड़ोगे, क्यों, क्योंकि ऐड हो रहा है, कोई यहां से रिमूव हुआ नहीं हुआ। हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर स्पीशीज को ऐड करेंगे। डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड टूट रहा है, दो सिग्मा बन रहे हैं, तो कौन सी रिएक्शन होगी, एडिशन रिएक्शन होगी। अटैक किसका हो रहा है, इलेक्ट्रोफाइल का सबसे पहले अटैक होगा, तो रिएक्शन कैसी होगी, इलेक्ट्रोफिलिक होगी। तो हम बहुत अच्छे से इस चीज को पहचान सकते हैं ना कि रिएक्शन कैसी है, Electrophilic Addition Reaction है। ठीक है, तो अब मैं ऐड करूंगा, पहली स्टेप में क्या होगा, Cl प्लस अटैक करेगा, कहां करेगा, यहां अटैक करेगा, एक बॉन्ड ही बनेगा क्योंकि डबल बॉन्ड था, एक बॉन्ड टूट चुका है, C H two C L. In next step जो सेकंड स्टेप आएगी वहां पर क्या होगा, OH माइनस का अटैक होगा। ये जो स्टेप है, अगर हम मैकेनिज्म की तरफ जाते हैं, इस स्टेप को बोलते हैं स्लोएस्ट स्टेप। क्यों? क्योंकि यही हमारे पास क्या है, इंटरमीडिएट है, और जो इंटरमीडिएट वाली स्टेप होती है वो स्लोएस्ट स्टेप कहलाती है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। ठीक है ना, क्योंकि यह, इसी स्टेप ने तो हमको रेट डिटरमाइन करी थी कि रिएक्शन आगे प्रोजेक्ट करेगी या नहीं करेगी। ठीक है, तो अब अगली स्टेप में क्या हो जाएगा, OH माइनस अटैक कर देगा, सी एच थ्री, ये सी एच, यहाँ ओ एच जुड़ा और यहाँ पर सी एच टू और ये सी एल। तो ये जो स्पीशीज हमारे पास बन के आई है ये क्या होगा, प्रोडक्ट होगा।
ठीक है, तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूं कि किस तरीके से हम किसी भी रिएक्शन को हम पता लगा सकते हैं कि वो Electrophilic Addition Reaction है। तो इस रिएक्शन में हमने क्या-क्या देखा, सबसे पहली चीज कि इलेक्ट्रोफाइल्स कौन होते हैं, इलेक्ट्रोफाइल कौन होते हैं जिनका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होगा, जो पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज होगी और जो लुईस एसिड कहलाते हैं वो इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफिलिक स्पीसीज होगी। दूसरी एडिशन की बात करेंगे, एडिशन में क्या होता है, डबल या ट्रिपल बॉन्ड होता है, या मैं कह दूं पाई बॉन्ड का ब्रेकेज होगा, दो सिग्मा बनेंगे। दो सिग्मा जो बनेंगे उसमें से अगर पहले दोनों पे कोई उनको स्पीसीज अटैक करेगी, या तो इलेक्ट्रोफाइल करेगा न्यूक्लियोफाइल करेगा। अगर यही सिचुएशन के साथ इलेक्ट्रो एडिशन रिएक्शन के साथ अगर पहली स्पीशीज इलेक्ट्रोफाइल अटैक करिए तो Electrophilic Addition, अगर वही स्पीशीज न्यूक्लियोफाइल है तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कहलाएगी। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी इलेक्ट्रोफिल, इलेक्ट्रोफाइल अटैक की। सबसे पहले हमने ये देखा है कि कौन सबसे ज्यादा स्टेबल है। जब हमने अटैक करवाया, इलेक्ट्रोफाइल का भी अटैक करवाया, एक बार न्यूक्लियोफाइल का भी अटैक कराया, इलेक्ट्रोफाइल ने अटैक करा तो जो इंटरमीडिएट स्पीशीज बनी वो कैसी थी, ज्यादा स्टेबल थी। किस रूल के थ्रू या किस इफेक्ट के थ्रू, हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू, ठीक है ना। और यहाँ की बात करेंगे तो ये अनस्टेबल है या मैं कहूँ लेस स्टेबल है, इसलिए यहाँ रिएक्शन प्रोसीड नहीं करी, यहाँ करेगी। और सेकंड स्टेप में न्यूक्लियोफाइल ने अटैक करा और प्रोडक्ट हमारे पास बन गया। ये था हमारा Electrophilic Addition Reaction जो हमने <clears throat> यहाँ देखा कि क्यों इसको Electrophilic Addition Reaction कहा। अब हमारे पास एक रूल आता है इसी Electrophilic Addition Reaction में जिसको कहते हैं मार्कोनिकॉफ रूल। इस रूल को हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे कि देखो इसी Electrophilic Addition Reaction के अंदर भी हम इस रूल को अप्लाई करते हैं। जैसे कि हमने अभी एक एग्जांपल लिया था कि C H two, sorry, C H three, C H double bond, C H two है, डबल बॉन्ड टूटा तो हमने 2 डिग्री कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल होता तो वहां हमने पॉजिटिव लगा लिया। तो हमारे पास एक नियम ये भी है, इस मार्कोनिकॉफ रूल को भी हम अप्लाई करके हम इजीली पता लगा सकते हैं कि कौन सी स्पीशीज पॉजिटिव है और कौन सी नेगेटिव बनेगी। जैसे कि अब मैं बात करता हूं वही एग्जांपल को आपको वापस लेता हूं, C H three C H double bond C H two. ये रूल ये कहता है कि जब भी कोई, हम कह सकते हैं डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कह दो या पाई बॉन्ड टूटेगा, सपोज ये पाई बॉन्ड टूटा, तो ये, ये कहता है कि पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज या पॉजिटिव चार्ज वहां जाएगा जहां पर या जिस कार्बन के ऊपर लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन। अब देखो पॉजिटिव या तो यहां जाएगा या यहां जाएगा, जिस कार्बन के ऊपर लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन है वहां पॉजिटिव जाएगा। इस कार्बन के ऊपर एक हाइड्रोजन है, इस कार्बन पे दो है, ठीक है। लेस कहाँ है, इस कार्बन के ऊपर है, तो मैं क्या कह सकता हूँ यहाँ पॉजिटिव जाएगा और यहाँ नेगेटिव जाएगा। जस्ट ए सिंपल रूल, ठीक है ना। तो यही हमारे पास क्या है, मार्कोनिकॉफ रूल्स कहलाता है, ठीक है ना। इस रूल के अकॉर्डिंग क्या कह रहा है कि जब भी पाई बॉन्ड का ब्रेकेज होगा या मैं कह दूं, डबल या ट्रिपल बॉन्ड का जब ब्रेकडाउन होगा तो जो <clears throat> पॉजिटिव स्पीशीज बनेगी वो वो बनेगी, वो वाले कार्बन की स्पीशीज बनेगी जिस कार्बन पे less number of hydrogen available होंगे। या मैं दूसरे तरीके से इस रूल के हट के बात करूं, अगर थ्री डिग्री कार्बोकेटायन है तो सबसे पहले प्लस या पॉजिटिव स्पीशीज बनने की हकदार थ्री डिग्री वाला कार्बोकेटायन है, ठीक है, फिर two degree and then one degree, हम उसकी स्टेबिलिटी की बात करते हैं, ठीक है। तो यही हमारे पास क्या है, मार्कोनिकॉफ रूल।